What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to StudY LoveR family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। तो ये जो वीडियो है ये हर एक एग्जाम के लिए आप लोगों को फायदा पहुंचाने वाली है, चाहे आप लोग इंडिया के अंदर किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो। यहाँ पर यूपीएससी या EPFO लिखा हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि बस इन्हीं एग्जाम में फायदा पहुंचाएगी, आप लोगों को ये स्टेट के जितने भी एग्जाम होते हैं उनके अंदर फायदा पहुंचाएगी और किसी भी एग्जाम की आप लोग तैयारी कर रहे हैं ये एक अच्छा लेवल आप लोगों का तैयार कर देगी ताकि आप लोग उस एग्जाम में जाकर कंफर्टेबल फील करो। बस आप लोग एक छोटा सा काम करना है, जैसे ही स्क्रीन पर आप लोगों को क्वेश्चन दिखेगा मेरे आंसर बताने से पहले एक बार खुद से उसको अटेम्प्ट कर कर देखिए। इससे ये होगा अगर आप लोग उसको यहीं पर ही एक बार गलत कर लेंगे तो फिर एग्जाम में आप लोग उसको गलत नहीं करेंगे। सही होता है तो अच्छी बात है, गलत हो जाता है तो और भी अच्छी बात है। इसका मतलब ये होगा कि अब एग्जाम में आप लोग उसको याद रखोगे, क्योंकि गलती जो है नॉर्मली इंसान याद रख लेता है। तो इससे काफी अच्छा फायदा आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में वीडियो कंप्लीट होने के बाद में अपना स्कोर जरूर देखा कीजिए कि आप लोगों का स्कोर बढ़ रहा है या घट रहा है। अगर घट रहा है तो थोड़ा सा देखिए कहां पर कमी रह रही है, आप लोगों को उसके ऊपर किस तरीके से काम करना है, और बढ़ रहा है तो फिर अच्छी बात है और अच्छे से आप लोगों को फोकस देकर आगे बढ़ना है। और वीडियो सुनने के बाद में लगेगा कि PDF आप लोगों को चाहिए तो टेलीग्राम से जाकर इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के नीचे आप लोगों को इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, तो आइए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में यहां पर बात की जा रही है organisation of petroleum exporting country, तो इसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। बोला जा रहा है कि एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जहां पर चौदह मेंबर है टोटल मिलाकर, और ये कोऑर्डिनेट करते हैं ताकि किस तरीके से पैसा कमाया जा सके और किस तरीके से पॉलिसी बनाई जा सके पर्टिकुलर ऑयल को एक्सपोर्ट कर और किस तरीके से स्टेबलाइज रखा जा सके मार्केट को भी। तो ये बातें यहां पर बोली गई है। इसका हेडक्वार्टर सऊदी अरेबिया में है। सही स्टेटमेंट क्या है? ए में बोला गया ओनली वन, बी बोला गया ओनली टू, सी बोला गया both one and two, D बोला गया नन ऑफ the above. सही आंसर क्या है? ए बी सी एफ डी। तो जो सही आंसर है यहां पर इसका वो है ए, क्योंकि फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। चौदह कंट्री है यहां पर और ये सारी मिलकर किस तरीके से मार्केट को मेंटेन रखना है उसके बारे में बात करती है। पर लेकिन जब बात करेंगे सेकंड स्टेटमेंट की तो यहाँ पर ये सऊदी अरेबिया नहीं है, ये वियना है। वियना कहां पर है? ये ऑस्ट्रिया की कैपिटल है, तो वहां पर इसका हेडक्वार्टर है, ना कि सऊदी अरेबिया में है। और इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि जो वियना में इसका हेडक्वार्टर है और वियना ये जो खासकर ये ऑस्ट्रिया जो है यहाँ पर इसका मेंबर भी नहीं है, ठीक है। तो ये भी आप लोगों के माइंड में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो आंसर यहाँ पर ए हो गया। बाकी यहाँ पर आप लोग इस मैप में देख सकते हैं कुछ मेंबर आप लोग यहाँ पर दिख रहे होंगे। तो यहाँ पर ये मैप हालांकि थोड़ा पुराना है तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं फिर भी। तो देख सकते हैं यहाँ पर टोटल मिलाकर इसके अगर चौदह मेंबर हैं और टोटल मिलाकर इसका जो हेडक्वार्टर है वो है ऑस्ट्रिया में, ठीक है। तो ऑस्ट्रिया आप लोगों को यूरोप में नजर आएगा और यूरोप की मेंबर यहाँ पर कंट्री नहीं है, ठीक है। तो इसके बारे में याद रखते हैं। और यहाँ पर आज की डेट में जो इसके सेक्रेटरी हैं ये है मोहम्मद बारकिंदो। पहले इसको स्टेब्लिश जो किया गया था ये इसको बगदाद इराक में स्टेब्लिश किया गया था नाइनटीन सिक्सटीज में, और जब इफेक्ट में आया था 1961 में, फिर हेडक्वार्टर इसका वियना के अंदर बनाया गया था। बेसिकली होता क्या है, मान लीजिए अभी रिसेंटली सऊदी अरेबिया में बॉम्ब अटैक हुआ, तो सऊदी अरेबिया में बॉम्ब अटैक होने के बाद में जो ऑयल का जो प्राइस था वो ऊपर चढ़ेगा। तो इससे क्या होता है कि मार्केट में जब अवेलेबिलिटी कम होती है तो प्राइस बढ़ता है और अवेलेबिलिटी ज्यादा होती है तो प्राइस घटता है। ये बिल्कुल ऐसी जैसे सब्जी लेने जाते हैं, मार्केट में अवेलेबल है तो प्राइस आप लोगों को कम देखने को मिलेगा, अवेलेबल नहीं है तो प्राइस ज्यादा देखने को मिलेगा। तो इसी तरीके से कंडीशन यहाँ पर देखने को मिलती है। ये क्रूड ऑयल सप्लाई करते हैं, तो इस क्रूड ऑयल को जब सप्लाई करते हैं तो हमारी जैसी कंट्री बहुत लार्ज स्केल पर खरीदती है। तो अगर ये ढंग से स्टेबिलिटी मार्केट, अगर स्टेबलाइज मार्केट को नहीं कर पा रहे हैं तो हमारे जैसी कंट्री के ऊपर काफी ज्यादा इंपैक्ट इसका पड़ता है। और ऑल ओवर वर्ल्ड में जहां जहां भी आप लोगों को ये नजर आएगा एनर्जी सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से जो जो इंपोर्ट करती है कंट्री, वहां पर हर जगह ये प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इसके बारे में आइडिया जरूर रखिएगा। तो आंसर क्या हो गया इसका? आंसर हो गया इसका ए, वियना है हेडक्वार्टर, ना कि सऊदी अरेबिया। आगे बढ़ता हूं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर, ये बात की जा रही है फर्स्ट ई वेस्ट क्लिनिक के बारे में। तो रिसेंटली अभी यहाँ पर कहां पर इसको सेटअप करने की बात की गई है। पहला बोला गया भोपाल में, दूसरा मुंबई में, तीसरा इंदौर में और चौथा हैदराबाद में। सही आंसर क्या है? ए बी सी एफ डी। तो जो सही आंसर है यहाँ पर ये है इसका ए, भोपाल, जो कि मध्य प्रदेश की कैपिटल है। यहाँ पर ई वेस्ट यानी कि जो मोबाइल वगैरह के जो आप लोगों के वेस्ट होते हैं, किस तरीके से इसको टैकल करके चलना है, क्योंकि हर एक इंसान के पास में कई कई मोबाइल फोन है, तो कैसे इस वेस्ट को यहाँ पर टैकल करके चलना है, ये इसके बारे में बात करते हैं। ओके, थोड़ा सा यहाँ पर समझ लेते हैं। जो ई वेस्ट क्लिनिक की बात की जा रही है तो बेसिकली ये क्या करेगा, सेग्रीगेट करेगा और प्रोसेसिंग इसकी देखने को मिलेगी और डिस्पोज करेगा जो भी ये ई वेस्ट होगा। यानी कि अगर आप लोगों का मोबाइल फोन है और मोबाइल फोन आप लोगों ने फेंक दिया है या फिर कोई चार्जर टूट गया है या फिर कोई ईयरफोन टूट गया है, तो कैसे उसको टैकल करना है, ये यहाँ पर भोपाल मध्य प्रदेश में इसको सेटअप किया जाएगा जल्दी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एक स्टेटमेंट की फॉर्म में आप लोगों से पूछा जा सकता है कौन कौन यहाँ पर मिलकर काम कर रहा है या किसके बीच में एमओयू है। तो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के साथ में भोपाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का ये मिलकर काम कर रहे हैं और तीन मंथ का ये पायलट प्रोजेक्ट है। यानी कि अगर तीन मंथ के बाद में इनको लगता है कि अच्छे से काम कर रहा है तो पूरी कंट्री में यहां पर इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा, क्योंकि ई वेस्ट की प्रॉब्लम काफी ज्यादा है। तो इसको टैकल करने के लिए ये एक अच्छा पायलट प्रोजेक्ट आप लोग बोल सकते हैं। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर बात की जा रही है एक मटेरियल के बारे में जिसका नाम है गोल्ड स्मिडाइट। तो इसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये पूछा गया है। बोला गया है कि ये रिसेंटली अभी हमारी कंट्री में पाया गया है, जो कि डायमंड के अंदर एक अलग तरीका मिनरल अभी देखने को मिला है। यानी कि नॉर्मली डायमंड है और उसके अंदर ये एक मिनरल देखने को मिला है जिसको गोल्ड स्मिडाइट बोला गया है। तो ये इंडिया की माइंस में पाया गया है। दूसरा बोला जा रहा है यहाँ पर ये अर्थ मेंटल, जो अर्थ का जो मेंटल होता है उसमें देखने को मिला, जो कि लगभग 80% ऑफ द जो टोटल वॉल्यूम है अर्थ का वो होता है, उसमें इसमें पाया गया है। ये ये जो कॉन्सेंट्रेशन आप लोगों को देखने को मिलेगी ये नाओबियम, पोटेशियम और इसी के साथ में रेयर अर्थ मटेरियल और यहाँ पर ये लेंटिनम और इसी के साथ में सीरियम, तो टोटल मिलाकर इनका ये एक मिक्सचर है। करेक्ट स्टेटमेंट क्या है? ए में बोला गया वन एंड टू, बी बोला गया टू एंड थ्री, सी बोला गया वन एंड थ्री, डी बोला गया ऑल ऑफ द अबव. सही आंसर क्या है? A B C F D. सही आंसर है यहाँ पर इसका बी, यानी कि सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है। रीजन क्या है? रीजन ये हमारी कंट्री में नहीं पाया गया है, ये पाया गया साउथ अफ्रीका में। तो साउथ अफ्रीका में ये पाया गया है और यहाँ पर बाकी दोनों स्टेटमेंट में जो बोला गया है कि जो मेंटल है यहाँ पर लगभग 80% आप लोगों को ये वॉल्यूम देखने को मिलेगा और ये इनसे मिलकर यहाँ पर बना होता है। तो आंसर इसका बी हो गया।
थोड़ा सा और डिटेल में यहाँ पर इसके बारे में समझ लेते हैं क्या क्या बातें यहाँ पर बोली गई हैं। देखिए बेसिकली साउथ अफ्रीका में पाया जाता है, ये तो मैंने अभी आप लोगों को बता ही दिया। अफ्रीका कॉन्टिनेंट में सबसे नीचे जब आप लोग जाएंगे तो साउथ अफ्रीका देखने को मिलेगा। अगर फीचर की बात करें तो ये आप लोगों को सिंगल सिंगल ग्रेन देखने को मिलेगा, एक सिंगल दाना जो है बेसिकली, और डार्क ग्रीन कलर का, और ओपैक है, यानी कि इसे क्लियर नहीं देख सकते हैं। इसका जो नोमेनक्लेचर है ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है कि किसके नाम पर हम लोगों ने इसका नाम रखा है। तो इसका नाम जो यहाँ पर निकाल के लेके आए हैं, यहाँ पर यह है विक्टर मोरेट्स गोल्डस्मिथ। तो यहाँ पर ये जो पर्सनैलिटी है ये नॉर्वेजियन एक साइंटिस्ट हैं, साइंटिस्ट थे जो कि यहाँ पर मॉडर्न जियो केमिस्ट्री के फाउंडर माने जाते हैं, तो इनके नाम पर इसका नाम रखा गया है। बाकी ये थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आप लोग और रख सकते हैं। देखिए जो पृथ्वी होती है ना, अगर आप लोग उसको ढंग से देखेंगे तो आप लोग कई पार्ट में नजर आएगी। जो मेन होता है बाहर वो क्रस्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा, मेन मेन पार्ट एक तो क्रस्ट हो गया, दूसरा मेंटल और तीसरा कोर। पर लेकिन फिर ये भी डिवाइड होते हैं, जैसे क्रस्ट में ऊपर क्रस्ट हो गया और फिर यहाँ पर जो सॉरी क्रस्ट में बाहर वाला हो गया, फिर यहाँ पर अपर ये मेंटल हो गया, फिर आप लोगों को अंदर मेंटल नजर आएगा। इसी तरीके से कोर हो गया, आउटर कोर और फिर इनर कोर। तो इस तरीके से पृथ्वी यहाँ पर आप लोगों को प्रॉपर अलग अलग पार्ट में डिवाइड देखने को मिलेगी। तो ये जो पाया गया है यहाँ पर, ये बोला गया कि ये मेंटल में पाया गया, जो कि लगभग 80% पार्ट आप लोग यहाँ पर इसका नजर आएगा। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बोला गया 80%, तो मेंटल में देखने को मिला जो कि सबसे बड़ा पार्ट होता है अर्थ का। ठीक है, तो ये भी कंफ्यूजन नहीं रखना है। तो आंसर यहाँ पर इसका बी हो गया। आगे चलता हूं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर रहा है leadership group for industry transition, तो क्या स्टेटमेंट इसके बारे में करेक्ट है ये बताना है। सबसे पहले बोला गया जो यहाँ पर leadership group for industry transition है, ये अनाउंस किया गया है ग्लोबल क्लाइमेट एक्शन समिट के ड्यूरेशन में, जो हेल्प करेगा यहाँ पर वर्ल्ड जो heavy green house gas emitting industry है उनको लो कार्बन इंडस्ट्री में कन्वर्ट करने का बेसिकली काम करेगा। इंडिया और अर्जेंटीना दोनों मिलकर इस ग्रुप को लीड कर रहे हैं। बेसिक जो एम है वो यही है कि ट्रांसफॉर्मेशन करना, जिस तरीके से देखिए आज के डेट में अगर कार्बन की बात की जाए तो डीकार्बनाइज करने की कोशिश की जा रही है और जो एनर्जी इंसेंटिव सेक्टर है खासकर उसके ऊपर भी फोकस दिया जा रहा है। करेक्ट स्टेटमेंट क्या है? ए में बोला गया ओनली वन, बी बोला गया वन एंड टू, सी बोला गया वन एंड थ्री, डी बोला गया टू एंड थ्री। सही आंसर क्या है? A B C F D. सही आंसर यहाँ पर इसका सी, यानी कि फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट सही है, ये भी सही है और ये भी सही है, पर सेकंड स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इंडिया तो है पर इंडिया के साथ में यहाँ पर अर्जेंटीना नहीं है, ये स्वीडन है, S W E D N. तो स्वीडन एक यूरोपियन कंट्री है, तो ये मिलकर यहाँ पर काम करेगा, यानी कि ये सारे ये इंडिया और स्वीडन मिलकर यहाँ पर लीड करेगा। और बेसिक फंडा क्या रहना है? बेसिक फंडा ये रहना है कि किस तरीके से कंट्रोल करना है ताकि जो कार्बन एमिशन है उसको हम लोग कंट्रोल कर सकें। ठीक है, तो सी है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर रहा है सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल के बारे में। काफी न्यूज में है, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है इसके बारे में ये बताना है। बोला जा रहा है कि जो बिल है यहाँ पर वो रजिस्ट्रेशन प्रोवाइड कराता है ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडियन को, और अगर वो यहाँ पर इसका वॉयलेशन करते हैं तो यहाँ पर एक तरीके से कार्ड होल्डर उनका कैंसिल किया जा सकता है अगर वे लॉ का वॉयलेशन करते हैं। दूसरा बोला गया यहाँ पर जो सिटीजनशिप है यहाँ पर ये ये जो अमेंडमेंट बिल है यहाँ पर ये अमेंड करेगा सिटीजनशिप एक्ट 1956। सही आंसर यहाँ पर क्या है? ए में बोला गया वन ओनली, बी बोला गया टू ओनली, सी बोला गया बोथ वन एंड टू, डी बोला गया none of the above. A B C F D सही आंसर क्या है? सही आंसर यहाँ पर इसका ए, यानी कि फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, पर लेकिन सेकंड स्टेटमेंट में जो 1956 बोला गया है ये गलत है, ये है यहाँ पर 1955। ठीक है, तो इसके बारे में याद रखिएगा। तो आंसर यहाँ पर इसका ए सही हो गया।
बाकी कुछ बातें और इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। देखिए ये हमारी कंट्री में रिसेंटली अभी सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल लेके आ गया था। तो ये जो बिल था ये अभी हमारी कंट्री में तीन कंट्री ऐसी हैं जिनके लोगों को लाने के लिए अलाउ किया था, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान। ये तीन कंट्री के सिटीजन, खासकर जो माइनॉरिटी है वहां पर हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट, जैन, पारसीज और क्रिश्चियन, ये अगर हमारी कंट्री में आते हैं तो इन्हें सिटीजनशिप प्रोवाइड कराई जाएगी। पर लेकिन मुस्लिम कम्युनिटी को सिटीजनशिप प्रोवाइड नहीं कराई जाएगी, क्योंकि इन तीनों कंट्री में मुस्लिम कम्युनिटी मेजोरिटी में है और अगर मुस्लिम कम्युनिटी को प्रोवाइड कराएंगे तो इसका मतलब है कि पूरी सारी कंट्री हमारी कंट्री में आ जाएगी, जो कि पॉसिबल नहीं हो पाएगा। पर लेकिन ये आर्टिकल जो 14 है फंडामेंटल राइट, उसका हनन कर रहा है, तो इसके चलते भी इसके ऊपर क्वेश्चन मार्क लगाया जा रहा है कि ये सही नहीं है, इस तरीके से आप लोग ये जो रिलीजन के नाम पर पार्शियलिटी कर रहे हैं, तो उसके चलते भी रिसेंटली अभी ये न्यूज में है। ठीक है, तो आंसर ए हो गया। आगे बढ़ते हैं। फैक्चुअल क्वेश्चन है, पता होगा तो आंसर दोगे वरना नहीं दे पाओगे। बोला जा रहा है कि United Nation Conference on Trade and Development ये कौन सी रिपोर्ट प्रस्तुत करता है। इन जो छह रिपोर्ट दे रखी है इसमें से आप लोगों को चूज करना है। ए में बोला गया trade and development report, B में बोला गया वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट, सी में बोला गया ease of doing business report, D में फोर में बोला गया world employment and social output report, पांचवें बोला गया टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन रिपोर्ट, छह बोला गया डिजिटल इकोनॉमिक रिपोर्ट। सही आंसर क्या है? ए ऑप्शन में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया one two four five, C में बोला गया वन टू थ्री फोर फाइव और डी में बोला गया वन टू फाइव सिक्स। सही आंसर क्या है? ए बी सी एफ डी। सही आंसर है यहाँ पर इसका डी। यानी कि कौन कौन सी पब्लिश की जाती है United Nation Conference on Trade and Development के द्वारा, तो इसके द्वारा वन यानी कि ट्रेड एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट, इसी के साथ में सेकंड यानी कि वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट, फिर पांचवी ये यहाँ पर है पांचवी, फिर यहाँ पर इसका नाम है टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन रिपोर्ट, और फिर छठी डिजिटल इकोनॉमी रिपोर्ट। फिर यहाँ पर जो ये दो रिपोर्ट बच गई किसके द्वारा पब्लिश की जाती है? ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, ये प्रस्तुत की जाती है वर्ल्ड बैंक के द्वारा, याद रखिएगा। और ये है यहाँ पर World employment and social outlook, तो ये इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन यानी कि आईएलओ के द्वारा प्रस्तुत की जाती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार कई सारी रिपोर्ट के नाम देकर डायरेक्ट सामने मैच करने के लिए पूछ लिया जाता है, तो आइडिया रखिएगा। आगे बढ़ता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर रहे हैं वर्ल्ड डिजिटल कॉम्पिटिटिवनेस रैंकिंग के बारे 2019 में यहाँ पर क्या क्या रैंक है इसके बारे में इनकरेक्ट स्टेटमेंट क्या है। बोला गया कि जो इंडिया है यहाँ पर वो 48 प्लेस यहाँ पर 2018 में था और 44th हो गया यहाँ पर दिस ईयर, यानी कि इंप्रूवमेंट हुई है हमारी रैंक के अंदर में। सिंगापुर के द्वारा यहाँ पर world most digital competitive economy का खिताब जीता गया, followed by USA second place पर है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट क्या है? ए में बोला गया है वन ओनली, बी बोला गया टू ओनली, सी बोला गया both one and two, D बोला गया नन ऑफ द अबव. तो आंसर क्या है यहाँ पर? आंसर यहाँ पर बी, यानी कि सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर इनकरेक्ट है। इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देखिए अगर हमारी कंट्री की बात करें तो हमारी कंट्री की जो रैंक थी 2018 में वो अड़तालीस थी और अब की बार यहाँ पर ये 44 हो गई है। लेकिन अगर टॉप पर बात करें तो यूएसए है टॉप पर, और यूएसए के बाद में फिर आएगा सिंगापुर सेकंड नंबर पर, इसके बाद में स्वीडन है थर्ड नंबर पर, और फिर डेनमार्क और स्विट्जरलैंड है यहाँ पर फोर्थ एंड फिफ्थ पर। तो ये इस तरीके से रैंकिंग है यहाँ पर जो कि यहाँ पर बात कर रहा है। तो अपनी कंट्री की रैंकिंग आप लोग जरूर याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आप लोगों से कई बार बन जाता है। तो आंसर यहाँ पर बी हो गया। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है एक इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज के बारे में जिसका नाम है K A Z I N D। तो इसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है ये बताना है। बोला जा रहा है कि एक ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में। दूसरा बोला जा रहा है कि जो लेटेस्ट एडिशन है पिथौरागढ़ उत्तराखंड में तीन से लेकर पंद्रह अक्टूबर तक आप लोगों को देखने को मिला। तीसरी स्टेटमेंट बोला गया कि फोकस यहाँ पर है काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन। सही स्टेटमेंट क्या है? ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी में बोला गया वन एंड थ्री, डी में बोला गया all of the above. A B C F D सही आंसर क्या है? सही आंसर यहाँ पर इसका बी, यानी कि सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट सही है, पर फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है, क्योंकि जो बोला गया यहाँ पर किर्गिस्तान, ये किर्गिस्तान नहीं होगा, यहाँ पर ये कजाकिस्तान है, ठीक है। तो ये इसका आंसर क्या हो गया? आंसर इसका बी हो गया। थोड़ा सा इसके बारे में और जान लेते हैं। देखिए आप लोग यहाँ पर कॉमन सेंस थोड़ा सा यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, ये है के ए जेड, तो यहाँ पर के आर वाई, तो यहाँ पर स्टार्टिंग के शब्द आप लोगों को देखने को मिलेंगे। जैसे I N D हो गया तो यहाँ पर कजाकिस्तान होगा, किर्गिस्तान नहीं होगा। तो आप लोग कॉमन सेंस से भी इस ऑप्शन को यहाँ पर एलिमिनेट कर सकते थे, ठीक है, इस तरीके से। और ये जो एक्सरसाइज है ये तीन से लेके पंद्रह अक्टूबर तक आप लोगों को अभी रिसेंटली, यानी कि अभी रिसेंटली यहाँ पर आप लोगों को एक्सरसाइज देखने को मिलेगी कि आज क्या है यहाँ पर, आज है जैसे सात अक्टूबर, ठीक है। तो अभी रिसेंटली ये चल रही है उत्तराखंड के अंदर, तो किस एरिया में होती है तो वो भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर ऑप्शन बन जाता है। और यहाँ पर एक तरीके से ये एक्सरसाइज एवरी ईयर होती है, ऑल्टरनेटिवली एक साइड हमारी कंट्री में होती है, एक साइड यहाँ पर ये कजाकिस्तान में होती है। तो इस तरीके से इसके बारे में आप लोग आइडिया जरूर रखिएगा। आंसर भी हो गया। आगे चलते हैं। नॉर्मली रीजनिंग में आप लोगों से ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। बात की जा रही है यहाँ पर कि तीन चार ऑप्शन है, नीचे चार ऑप्शन में से बोला गया कौन सा एक डिफरेंट है, यानी कि उस कैटेगरी में नहीं आता है। क्रैब, केकड़ा, माइट, घुन, स्कॉर्पियन, बिच्छू, स्पाइडर, मकड़ी। तो तीन तो एक कैटेगरी में आते हैं और बाकी का एक दूसरी कैटेगरी में आता है। तो कौन सा यहाँ पर वो ऑप्शन यहाँ पर है, A B C F D. तो सही आंसर यहाँ पर ए, यानी कि यह है क्रैब, केकड़ा। ये दूसरी कैटेगरी में आते हैं, बाहर के बाकी सारे आर्किनिडा फैमिली की कैटेगरी में आते हैं। ये आप लोग अगर देखेंगे तो कुछ ऐसे आप लोगों को नजर आएंगे, इनके जो पैर हैं वो आप लोगों को ज्वाइंट थोड़े से इस तरीके से नजर आएंगे जो देख सकते हैं, पर लेकिन केकड़ा आप लोगों को डिफरेंट नजर आएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए इस तरीके कैटेगरी में आप लोगों के देखने को मिलेंगे। ये क्वेश्चन यूपीएससी में पूछा जा चुका है, आंसर इसका ए हो गया। आगे चलता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन बात कर रहे हैं यहाँ पर अर्थ आवर के बारे में। तो अर्थ आवर से रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये आप लोगों को बतानी है। बोला गया है ये एक इनिशिएटिव है यूएनईपी यूएनईपी का और यूनेस्को का। दूसरी स्टेटमेंट बोला गया है कि यहाँ पर पार्टिसिपेट किया जाता है कि एक पर्टिकुलर डे चूज किया जाता है और हर साल और उस पर एक घंटे के लिए यहाँ पर लाइट ऑफ करनी होती है। अवेयरनेस फैलाई जाती है बेसिकली क्लाइमेट चेंज के बारे में कि किस तरीके से हम लोग को एक तरीके से आज के में सेव करने की जरूरत है चीजों को, ठीक है ना, खासकर एनर्जी की अगर बात की जाए तो। करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है? ए में बोला गया वन एंड थ्री, बी में बोला गया टू ओनली, सी में बोला गया टू एंड थ्री और डी में बोला गया वन टू एंड थ्री। सही आंसर क्या है? A B C F D. तो जो सही आंसर है यहाँ पर ये है सी, यानी कि सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट सही है पर फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है। रीजन क्या है? रीजन यहाँ पर यह है क्योंकि ये जो इनिशिएटिव है ये डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, ये यहाँ पर जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है यानी कि वर्ल्ड वाइड वर्ल्ड वर्ल्ड ये यहाँ पर है world wild life fund for nature, ठीक है। तो बेसिकली उसका यहाँ पर ये इनिशिएटिव है जो कि आप लोगों से क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आंसर इसका सी हो गया। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर रहा है मालाबार एक्सरसाइज के बारे में, तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये बात की जा रही है। सबसे पहली स्टेटमेंट बोला गया कि ये मालाबार जो एक्सरसाइज है इसका ट्वेंटी थर्ड एडिशन अभी जापान कोस्ट पर देखने को मिला। इसमें इंडिया, चाइना, जापान और यूएसए की नेवी पार्टिसिपेट करती हैं। दूसरी स्टेटमेंट बोला गया कि यहाँ पर जो ऑपरेशन है वो सरफेस पर, इसी के साथ में सब सरफेस और एयर डोमेन में अलग अलग ऑपरेशन आप लोगों को देखने को मिलते हैं। सही आंसर क्या है? ए में बोला गया ओनली वन, बी बोला गया ओनली टू, सी बोला गया वन एंड टू, डी बोला गया none of the above, A B C F D. सही आंसर क्या है? सही आंसर है यहाँ पर इसका बी, यानी कि सेकंड स्टेटमेंट सही है पर फर्स्ट गलत है। रीजन क्या है? चाइना इसका पार्ट नहीं है, जो पार्ट है यहाँ पर यह है इंडिया, यूएसए और जापान, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर ये स्टेटमेंट गलत हो गई और सेकंड स्टेटमेंट सही है, तो आंसर इसका बी हो गया। इसके अलावा एक छोटी सी बात और याद रखते हैं आप लोग, जो यहाँ पर ये एक्सरसाइज होती है ये स्टार्टिंग में जापान इसका पार्ट नहीं था, जापान जो था वो इसका पार्ट बाद में आकर बना। स्टार्टिंग में इंडिया और यूएसए के बीच में यहाँ पर ये 1992 में ये एक्सरसाइज स्टार्ट की गई थी, फिर आगे चलकर इसको जापान के द्वारा भी ज्वाइन कर लिया और ऑस्ट्रेलिया भी काफी लंबे समय से इसको ज्वाइन करने के मूड में है, पर लेकिन ऑस्ट्रेलिया अभी ज्वाइन नहीं कर पा रहा है। ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर जो बेसिकली इसमें पार्टिसिपेट करते हैं वो दोनों नॉन परमानेंट मेंबर हैं, इंडिया, जापान और यूएसए इसके परमानेंट मेंबर कहलाते हैं, ठीक है। तो ये था कंप्लीट आज का डिस्कशन। I hope कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। अगर लेक्चर पसंद आया तो इसकी PDF आप लोग जाकर डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से। बाकी आप लोग मेरे साथ में कनेक्ट रह सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर। सारे लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। तब तक के लिए जय हिंद।